हेलो गाइज आप सबी का रूलाने क्लासे चैनल पर हरदिक स्वागत है और गाइज अपने यहाँ पर डबल खुसकबरी है नर्सिंग वालों के लिए स्टाफ नर्स वालों के लिए दो वेकेंशे हैं दोनों के अपने बात करेंगे इसी वीडियो में तो यहाँ पर देख सकत हैं जिला स्वास्ते सम्मीती अररिया के द्वारे गाइज पहली वेकेंशे निकली है तो इसमें हम बात करें तो यह कॉंट्रेक्ट बेस की वेकेंशे लेकिन काफी बढ़िया रहनी वाली है यहाँ पर देख सकते हैं यह जो आपका कॉंट्रेक्ट होगा या फिर अपने ब पोस्टे हैं जाहीं जाला हैं सब से पहले हैं दाइफदकेंशे वीडियो बड़ा हो मैज शेक्का इसकी पनजिकरता होना अनिवार यह है आगे बात करते हैं मुर्चक की एक टोटल यहां पर तीन पोस्ट हैं उसके बाद गाईज हम मुखे रूप से बात कर रहे हैं जीनम की तो जीनम की गाईज यहां पर देख सकते हैं टोटल साथ पोस्ट हैं 60 पोस्ट हैं तो गाईज काफी अच्छी पोस्ट हैं यहां पर इ निभन्द परिशनद निभन्द होना ज़रूरी है है यानि लिए बात करते हैं बात करते हैं इसके लिएา चाहिए कि प्लसट के साथ है और तो डिप्लोमा है एं लेब टेकनिषियल अत्वा από ब्हसी या इमल्टी जो भी आपने डिप्लॉमा कर रखा है तो उसके बाद गा er पोस्टे आती है आई तेकनिशिन की तो गार जिसकी तीन पोस्टे हैं कैटि इस अप्रश्ण सकते हैं इसके लिए आपने डिग्री और डिप्लोमा कर रखा इन ओटी एंडे एन स्पेसिस तता नियूंतम एक वर्ष का अगर आईश्यू के इंदर कारिया करने का अनुबहुत हो गाइज अपलाई कर सकते हैं उसके बाद डाटा एंट्री ओपरेटर इसकी टोटल गाइज 40 पोस्टे हैं उसके बाद आती है कक्स सिवक की इसकी गाइज 30 पोस्टे हैं इनके लिए अगर आपने दस्वी उतरिन कर रखिये और DCAE तो कोई भी कंप्यूटर कोर्स कर रख है और टाइपिंग स्प्रीड आपकी हिंदी में गाइज 20 वर्ड परतिमिंट है और अंग्रे बात करते हैं इसकी जब भी गाइज वोकन इंटर्वें भाग लेने वाले जो अभ्यरती है वो अपने साथ आविदन पत्र के साथ सबी वांचित परमान पत्र जैसे सेक्षनिक परमान पत्र अंक परमान पत्र मूल निवास परमान पत्र जात्ती परमान पत्र अन्य वांच को चिपकाना भी पढ़ेगा फोम पे आवेदन में भरी गई सुचनाओं को मूल निवास प्रमान पत्र अंक प्रमान पत्र से मिलान करने के क्रमें किसी भी परकार के अगर गाइज तुरूटी पाई जाती है तो उमीद्वार की उमीद्वारी वहां पर रदे कर दी जाएगी तो ये जो हाइर करने की परक्री या कॉंट्रेक्ट की परक्री है ये ऐस्ताई है और दिनाग 2721 तक अत्वा राज्य स्वास्ते समीति बिहार पटना की अगले आदेश तक काईज आपका कॉंट्रेक्ट होगा और इसमें वोकन इंट्यू कि अगर बात करते हैं तो इसका ज एंट्रिव में जो कोई भी कंडेट है वो जाना चाहता है वो साथ है दोजार 21 को प्राज साड़ी दस बजह से साड़ी चार बज़ें तक अपना पंजी करने करवा सकता है उसके बाद यहां पर जो कॉंट्रेक्ट है उसमें कारिये की बात करें तो कोरुणा से समन्दित प जो आविदन पत्र उस पर पद का नाम अंकित करना निश्ची तरूप से अनिवारिया होगा और ऐसे अभिवर्ति जिनकी विरूद अपरादिक मामला चल रहा हो अत्वा दंडित हुए हो वे चैन हित्व पत्र नहीं समझे जाएंगे और इसके से सुंचन मोड केवल इमेल, SMS या वाटसप होगा यानि आपको जो भी सुचना मिलेगे वो आपको इमेल के दोबारा या SMS के दोबारा या वाटसप के दोबारा मिल जाएगी अधा अब्यारती आविदन समर्पित करते समय एक्टिव इमेल आइडी, मोबाइल नमर, एंगित कोलम में हैं, अंकित करें यानि नीशीत रुप्षा आपको मोल हैं, जो आपके मोबाइल नमर है, इमेल आइडी वो जरूर लिखनी है अगर इमेल आइडी और मोबाइल नमर आप गलत लिखते हैं, तो इसकी सुचना है, और ब्यारती के पास नहीं पहुंच रहेंगी, तो इसके लिए अब्यवर्तिक स्वह में जिम्यवार होगा तो इस परकार गाईज ये एक वेकेंशी हुई, जिसमें काफी अच्छी पोस्टे हम बात कर चुके हैं, जीनेम की 60 पोस्टे हैं, टेक्निशन की 30 पोस्टे हैं, काफी जादा पोस्टे हैं, तो गाईज एक वेकेंशी तो ये है, दूसरी वेकेंशी के अपने बात करते हैं तो गाईज दूसरी वेकेंश यह वो गोर्मेंट अपपजाब की दवारा निकली है और इसमें अगर हम बात करते हैं तो ये भी गाईज वोकन इंट्रिव के अदार पर होने वाली है इसमें आगे बात करते हैं गाईज इसका जो वोकन इंट्रिव होगा वोगा 56221 को आगे आपका त्रेपंजार सो रुपे रहने वाला है जिसके लेकर आपने डिगरी कर रहे हैं और आपका पंजाब मेडिकल कॉंसील की अंदर रिजिस्ट्रेशन है तो आप अप्लाई कर सकते हैं तो गाइज यह थोड़ी हाई लेवल की वेकेंशी है मेडिकल ओपिसर की पोस्ट है इन सबी की गाइज आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारी टेलिग्राम चैनल या वार्टसप ग्रूप से प्राप्ते कर सकते हैं दोनों की लिंक आपको गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी ओके गाइज मिलेंगे अपने नए वीडियो में एक अब तक लिए जय हिंद जय भार्ट